यानी आपका उतना ही आस्था मस्जिद से जुड़ा हुआ है जितना आस्था मंदिर से है ना?
मंदिर से जुड़ा हुआ है हाँ।
तो इसके लिए आप पैसा वैसा कहाँ से लाते हैं? चंदा उंदा भी करते हैं क्या?
नहीं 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 कहीं चंदा नहीं कर किसी से मांगते आज तक तो किसी से एक रुपया मांगे नहीं।
किसी से मांगते भी हैं?
है कि हमारा भावना है हम इसमें सेवा करें।
अच्छा। हाँ।
हम सेवा करने से ठीक है मेरा बाल बच्चा भी ठीक है है ना?
हाँ
सुरक्षित है बस यही काफ़ी है। कोई ऐसा आ गया मुसलमान भाई तो जो हेल्प कर दे दो सौ चार सौ पाँच सौ रुपया वो तो अलग बात है लेकिन किसी से मांगते ना तलक टूटेगा जहाँ जोड़ देंगे देख रहे हैं पूरा अंदर टूटा था लेकिन जोड़ दिए उसको।
हम्म ये देखिए साहब
पूरा जंगल था अपने खुद को बॉर्डरिंग करवाए देखिए अब खुद हम बॉर्डरिंग करवाए हैं।
ये बाउंड्री आप खुद करवाए हैं?
मुसलमान भाई ध्यान नहीं दे रहे हैं और ध्यान दे देते हैं तो जो कुत्ता भी हिलता है नहीं हिलेगा। एक मुसलमान भाई से अनुरोध है कि कृपया इनको मदद करें कि हम लोग मतलब इसको घेरावा कर दें।
भारत का एक ऐसा गांव जहां एक भी मुसलमान नहीं है, बावजूद उस गांव में स्थित मस्जिद में हिंदू भाई पांच वक्त के अजान का रस्म निभाते हैं। फिलहाल इस वक्त हम नालंदा जिले के माड़ी गांव में मौजूद हैं और हमारे पीछे की तस्वीर आप देख सकते हैं, माड़ी गांव का ये मस्जिद है और इसी मस्जिद में पांच वक्त का अजान जो है हिंदू भाई अदा करते हैं। आपको हम बता देते हैं कि इस गांव में एक भी मुसलमान नहीं है। सामने में आप मस्जिद देख रहे हैं और इस मस्जिद की जर्जर हालात को देखकर आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि ये मस्जिद कितना साल पुराना होगा। लगभग 200 से 300 साल पुराना ये मस्जिद है और 200 से 300 साल पहले इसका निर्माण कराया गया था, लेकिन 80 साल से इस गांव में एक भी मुसलमान नहीं है और उसी के कारण देखरेख के अभाव में ये मस्जिद जो है वो धीरे धीरे जर्जर होते जा रहा है। लेकिन इस गांव के हिंदू समाज के लोगों ने, हिंदू धर्म के लोगों ने अपना भावना दिखाया, अपना प्रेम दिखाया और यहाँ जाकर के इस मस्जिद में काम करना शुरू किए। सामने में आप देख लीजिए अजय पासवान हैं जो इस मस्जिद में सेवा देते हैं। अजय जी, कैसे आप लोग यहाँ पे व्यवस्था करते हैं, कैसे कैसे क्या होता है?
कैसे कैसे क्या मतलब हम लोग का दिल में भावना है कि मतलब इसमें अंजाम दें और साँझ बजे दिखावें पूरा मस्जिद को रख रखाव करें।
हम्म। तो रख रखाव कैसे आप लोग करते हैं?
रब रखाव करते हैं कि देखिए सब सुरक्षित मतलब अपना व्यवस्था है ना? सब कुछ है कि इसमें देखिए पेंट वगैरह करवा रहे हैं प्लास्टर करवा दिए अंदर तो पूरा प्लास्टर हो गया है अब बाहर के रह गया है। तो बाहर का रह गया है तब सोचते हैं कि प्लास्टर करवावें तो मनी नहीं है कहीं से अगर हेल्प हो जाए तो इसका मतलब आगे रखे।
तो जैसे मान लीजिए मुस्लिम लोगों को आगे आना चाहिए था, इसमें हिंदू क्यों आगे हैं, आप क्यों आगे हैं?
हाँ अभी आगे इसलिए है कि हमारा भावना है हम इसमें सेवा करें।
अच्छा। हाँ।
हम सेवा करने से ठीक है मेरा बाल बच्चा भी ठीक है है ना? सुरक्षित है बस यही काफ़ी है।
यानी आपका उतना ही आस्था मस्जिद से जुड़ा हुआ है जितना आस्था मंदिर से है ना?
मंदिर से जुड़ा हुआ है हाँ।
तो इसके लिए आप पैसा वैसा कहाँ से लाते हैं? चंदा उंदा भी करते हैं क्या?
नहीं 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 कहीं चंदा नहीं कर किसी से मांगते आज तक तो किसी से एक रुपया मांगे नहीं किसी से कोई गाँव वाला से पूछ लीजिए कि अजय पासवान ने किसी से एक रुपया मांगा है अगरबत्ती भी जलाने के लिए?
किसी से मांगते भी हैं?
ना। जो होता है अपने खुद को करते हैं। अगर कोई ऐसा आ गया मुसलमान भाई तो जो हेल्प कर दे दो सौ चार सौ पाँच सौ रुपया वो तो अलग बात है लेकिन किसी से मांगते ना तलक।
तो ये फिर हम्म ये देखिए सामने में पीपल का पेड़ यानी उग रहा है।
तो उसको कबाड़ देंगे।
वो धीरे धीरे ये झर रहा है पेंट सीमेंट ये सब कैसे?
उसको क, उसको कबाड़ कर फिर से टचअप करेंगे।
हैं?
काहे कबड़ेगा? कबाड़ने देंगे नहीं।
हैं?
कबाड़ेंगे उसको फिर उसको मसाला हम मारेंगे। नहीं कबड़ेगा।
ये सोच लिया है कि इसे जर्जर नहीं होने देना है टूटने नहीं देना है किसी भी कीमत में नहीं।
जर्जर नहीं होने देना है। टूटने नहीं देना है। टूटेगा जहाँ जोड़ देंगे। देख रहे हैं पूरा अंदर टूटा था लेकिन जोड़ दिए उसको।
सब जगह आप व्यवस्थित कर रहे हैं।
व्यवस्थित करते रहे।
ये सब पहले कितना जंगल झाड़ था क्या?
पूरा जंगल था अपने खुद को बॉर्डरिंग करवाए। देखिए अब खुद हम बॉर्डरिंग करवाए हैं।
ये बाउंड्री आप खुद करवाए हैं?
इधर से पूरा लेकर वो करवाए हैं। अभी देखिए पिलर देवल हुआ है।
हाँ हाँ।
छड़ झलक रहा है ना वो पिलर पूरा मारा हुआ।
हाँ हाँ।
खाली बस हम लोग जो स्थिति खराब हुआ लॉकडाउन में इसलिए छोड़ दिए।
अच्छा।
अपने खुद हम लोग किए हैं।
ये आप लोग खुद पिलर दिलवाए हैं?
पूरा हाँ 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 पूरा हम लोग दिलवाए।
तो बिहार सरकार की योजना है कब्रिस्तान की घेराबंदी करवाना है ना?
तो हम मुसलमान ना ना है कि मतलब फंड वगैरह देंगे। अगर मुसलमान भाई चाहेंगे तो तो सब कुछ हो सकता है।
हम्म। मुसलमान नहीं है लेकिन ये मुस्लिम का धर्मस्थल है ना।
धर्म स्थल है लेकिन ध्यान ना दे रहे हैं। अगर ध्यान देते तो फिर क्या कहना था? लेकिन मुसलमान भाई ध्यान नहीं दे रहे हैं और ध्यान दे देते हैं तो जो कुत्ता भी हिलता है नहीं हिलेगा।
तो ये देखिए अजय पासवान है जो यहाँ सेवा देते हैं पांच वक्त का अजान देते हैं। ये साफ तौर पे बता रहे हैं कि इन्हीं की देखरेख में ये मस्जिद फिलहाल सुरक्षित है। और इतना ही नहीं ये जो बाउंड्री सामने आप देख रहे हैं मस्जिद का ये बाउंड्री भी इन्होंने ही करवाया है। अपने पैसे से अपने बलबूते से इस बाउंड्री का निर्माण इन्होंने कराया है। ना इन्हें किसी प्रकार का कोई मदद मिला है। आप देख लीजिए अंदर किस प्रकार से यहाँ झाड़ी बना हुआ है और धीरे धीरे इन्होंने इस अंदर के घास फूस को साफ किया है। अभी भी कुछ झाड़ी छोटा मोटा है जिसे ये जल्द साफ कर लेंगे। सामने में बोरिंग भी करवाया गया है। अजय जी अच्छा वो बोरिंग सरकारी योजना से है क्या?
समरसेबुल कर हाँ समरसेबुल करवाए। नहीं नहीं खुद अपना पैसे से करवाए हैं।
अपने पैसा से?
ऐसा अपना पैसे से करवाए बोरिंग। ये सरकारी योजना से जो सौर प्लेट है ये कौश हाँ ये बस एक कौशलेंद्र दिया है बाकी समरसेबुल अपना पैसे से करवाए हैं अपने पैसे से।
अच्छा अच्छा सोलर प्लेट केवल सरकारी योजना से अपने पैसा से सब कुछ करवाए हैं।
हमने और बखोरी बिंद है उसमें गौतम प्रसाद है तीनों मिल के करवाए हैं किसी से हाँ।
तीनों मिल करके करवाए हैं। अच्छा भैया इधर आप भी आइए ना इधर आइए आइए ना भैया। ठीक बोल रहे हैं। अच्छा आइए, हम ही आ जाते हैं है ना।
नहीं नहीं हम यहाँ पर नहीं बोलेंगे माइक से।
छोड़ दीजिए
आप नहीं बोलिएगा? अच्छा ठीक है। देखिए समाज में हर तरह के लोग होते हैं, लेकिन अजय पासवान जो है वो कहीं ना कहीं इस समाज में एक संदेश दे रहे हैं। इस गांव के हिंदू होने के नाते पूरे देश को ये संदेश दे रहे हैं कि हम सब एक हैं। और ये देख लीजिए अपने खर्च से इस मंदिर में काफ़ी व्यवस्था किए हैं और इस मस, इस मस्जिद में काफ़ी व्यवस्था किए हैं। अजय पासवान जो हैं पूरे देश में संदेश दे रहे हैं और अपने पैसे से ये इस मस्जिद में काफ़ी खर्च करके इस मस्जिद को सुरक्षित रख रहे हैं कि किसी प्रकार से इस मस्जिद को सुरक्षित रखा जाए, ये हमारा धरोहर है। आप सामने में देख लीजिए इस धरोहर को किस प्रकार से सुरक्षित रखने के लिए ये एक बोरिंग का भी यहाँ पे निर्माण करवाया, उसके अलावा बाउंड्री का निर्माण, सब कुछ इन्होंने अपने पैसे से करवाया है। क्या कहना चाहेंगे जो लोग मान लीजिए आगे आना चाहते हैं इस मस्जिद के जीर्णोद्धार के लिए, इस मस्जिद को है ना बेहतर तरीके से रख रखाव करने के लिए, क्या कहेंगे?
कहना यही है कि मुसलमान भाई से अनुरोध है कि कृपया इनको मदद करें कि हम लोग मतलब इसको घेरावा कर दें। घेरावा करने से सुरक्षित हो जाएगा ना, सुरक्षित करने से कि इसका भी लाइफ भी बढ़ जाएगा।
हम्म।
अरे इसको रहने का दस साल जो ज़्यादा चलेगा और ज़्यादा चलने से है कि मतलब अच्छा रहेगा, उसे पढ़ते रहेगा।
और जैसे अजान पड़ रहा है वैसे पढ़ते रहेगा। हैं?
खैर ये तो मैं वादा कर लिए हैं, ये तय कर लें कि जब तक मेरा शरीर रहेगा जब तक अजान बंद नहीं होगा, करते रहेंगे।
हम्म,
बाकी तो देखा जाए, अल्लाह जाने ऊपर वाला।
अल्लाह जाने है ना। कितना खर्च अभी तक आप कर दिए होंगे अजय जी इस मस्जिद?
इसका कोई वर्णक ना है, इसका कोई वर्णक तीनों मिल के रुपया जो खर्चा किए इसमें जुटता नहीं है कि कितना खर्च किए हैं।
हैं? अच्छा।
आप देखे रहे कि पूरा अंदर में प्लास्टर करवाएं, उसका बाद साल में पेंट होता है, समरसेबुल करवा दिए हैं।
हम्म, हर साल पेंट करवाते हैं?
हाँ, साल में एक बार पेंट करवाते हैं, इसलिए कि कबड़ जाता पेंट। देखिए पूरा फर्श उर्श बनाए हैं, पूरा बाउंड्री करवाए हैं, पूरा छड़ लगा हुआ है, पूरा पिलर देवल है, खाली उसका बस ईंटा जोड़ा के बोर्डिंग करना है।
हम्म हम्म।
अब जोड़ लीजिए कितना रुपया लगा है।
अच्छा, उन लोगों को क्या कहेंगे जो समाज में धर्म के नाम पर बांटने की कोशिश करते हैं, धर्म के नाम पे झगड़ा करवा देते हैं?
वो तो खैर नेता लोग का है, है ना, हम लोग उसमें कुछ ना है, उन तो नेता लोग का है कि बस इधर से उधर अपना रोटी सेकने के लिए मतलब नेता लोग करते रहते कि अपना हमरा सत्ता रहे, है ना, हम बहवाई लूटें।
हम्म हम्म।
ये तो नहीं नहीं नहीं, कोई भावना कोई भावना नहीं, जैसे सेवा नहीं करते हैं, जैसे हम हैं जैसे वो है, दोनों बस ऐसा चलिए कि भाई में भाईचारा बना के रखिए।
आप लोगों के दिल में कोई भावना? कोई भावना नहीं है? अगर भावना होता तो सेवा ही नहीं करते, है ना? हाँ हाँ। हाँ हाँ।
भाईचारा बनाने से क्या होगा कि मतलब अच्छा रहेगा, है ना, आगे के रास्ता मतलब बढ़िया रहेगा आपको।
हाँ हाँ।
अब
तो ये देखिए अजय पासवान है जो इस मस्जिद में सेवा करते हैं और अपने पैसा खर्च करके इस मंदिर को, मस्जिद को ये सुरक्षित रख रहे हैं। अगर आप भी वीडियो देख रहे हैं, अगर आप भी इस मस्जिद को सुरक्षित रखने के लिए कुछ मदद करना चाहते हैं तो आप अजय पासवान से संपर्क कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हम इनका मोबाइल नंबर डाल देंगे। इतना ही नहीं, कमेंट बॉक्स में हम आपको इनका मोबाइल नंबर भी डाल देंगे। अगर आपसे कोई संपर्क करना चाहते हैं तो आपका मोबाइल नंबर है?
है मोबाइल नंबर नब्बे पैंसठ उनसठ पाँच हज़ार तीन।
कितना मोबाइल नंबर है?
फिर से बोलिए तो।
नब्बे पैंसठ उनसठ पाँच हज़ार तीन।
नब्बे पैंसठ उनसठ पाँच हज़ार तीन, है ना?
उनसठ पाँच हज़ार तीन। हाँ।
तो ये देखिए अजय पासवान का मोबाइल नंबर है जो इस मस्जिद में सेवा करते हैं और इन्हीं की सेवा के कारण ये मस्जिद आज सुरक्षित है। भले ही समय जैसे जैसे बीत रहा है वैसे वैसे मंदिर जर्जर होते जा रहा है, वो पैसे के अभाव में, वो सहयोग के अभाव में। अगर सहयोग किया जाएगा इस मस्जिद को सुरक्षित रखने के लिए तो निश्चित तौर पे इसका जीवन काल और बढ़ेगा। अगर आप भी इस मस्जिद को सुरक्षित रखने के लिए सहयोग करना चाहते हैं तो सामने आइए और इस मस्जिद को सुरक्षित रखने के लिए, अपने धरोहर को बचाने के लिए अजय पासवान से संपर्क कीजिए।